आज हम करेंगे यूनी लर्निंग ऐप का मॉड्यूल 3A। एंटर पे क्लिक करते हैं, ओके कर देंगे। हमने ऑलरेडी इसको करा हुआ है, पर मैं आप लोगों के लिए आप लोग ठीक से कर पाएँ इसलिए दोबारा से आपको बता रही हूँ। तो ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसके लिए मैं आपको सिर्फ क्वेश्चंस दिखा रही हूँ थ्री ए में जो भी पूछे गए हैं। तो चलिए डायरेक्ट वहाँ चलते हैं। आप लोग तो जो वीडियो आती हैं उसको देख सकते हैं, उसको आप लोग अपने फ़ोन में, आपके फ़ोन में भी आएगा वो, तो आप लोग देख लीजिएगा। मैं डायरेक्ट आपको प्रश्न दिखाती हूँ। तो यहाँ पे हमसे पूछ रहा है पाठ्यक्रम के घटक क्या हैं? लक्ष्य, विषय वस्तु, भाषाई कौशल, शिक्षण प्रक्रिया, आकलन, उपलब्धियाँ। तो यहाँ पे सही उत्तर होगा लक्ष्य, विषय वस्तु, शिक्षण प्रक्रिया और आकलन। प्रेषित करें पे क्लिक कर देंगे।
सही जवाब।
अगला पे क्लिक करेंगे। दूसरा प्रश्न है, अगर दीर्घकालिक लक्ष्य बच्चों की स्थूल मांसपेशियों के विकास में मदद करना है तो अल्पकालिक लक्ष्य क्या है? सही जवाब होगा इसमें से दूसरा और तीसरा ऑप्शन, बच्चे बॉल को फेंक और पकड़ सकेंगे, बच्चे संतुलन बनाते हुए एक सीधी रेखा पर चल सकेंगे। फिर प्रेषित करें पे क्लिक कर देंगे।
सही जवाब।
अगला पे तीसरा प्रश्न है, यदि दीर्घकालिक लक्ष्य बच्चों की बौद्धिक या संज्ञानात्मक क्षमताओं का विकास है तब अल्पकालिक लक्ष्य क्या है? बच्चे वस्तुओं को छोटे से बड़े क्रम में रख सकेंगे, बच्चे समानताओं को पहचान सकेंगे और वस्तुओं को मिला सकेंगे, वस्तुओं को पकड़ने और रखने के लिए बच्चों के आंखों व हाथों के समन्वय का विकास करना। बच्चे वस्तुओं को छोटे से बड़े क्रम में रख सकेंगे, ये सही जवाब है, और बच्चे समानताओं को पहचान सकेंगे और वस्तुओं को मिला सकेंगे। फिर प्रेषित करें पे क्लिक कर देंगे।
सही जवाब।
अगला।